लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि उसे अक्टिवेट करने के लिए हमारे पास flint and steel नहीं था लेकिन डरो मत पोटल अक्टिवेट करने का एक और तरीका है जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले कहा था कि यह स्काय ब्लॉक है और स्काय ब्लॉक में छोटी छोटी चीजों के लिए बड़े बड़े काम करने पड़ते हैं तो पोटल अक्टिवेट करने के लिए हम कोबस्टोन फार्म वाले लावा से लेकर पोटल तक वुड़ प्लेस करेंगे थोड़ी देर बाद लावा के पास वाली वुड में आग लग जाएगी और वो आग देरे देरे फैल कर पोटल के पास पहुँच जाएगी और पोटल अक्टिवेट हो जाएगा तो हम पोटल अक्टिवेट होने का वेट करने लगे लेकिन काफी टाइम तक वेट करने के बाद भी वो आग पोर्टल तक नहीं पहुँच पा रही थी और तभी हमें ध्यान आया कि हम इतनी सारी वुड लगाने की जगा डिरिक्ट लावा को पोर्टल के पास भी रख सकते थे तो हमने लावा को पोर्टल के पास रखा और थोड़ी देर में ही पोर्टल में आग लग गई और पोर्टल एक्टिवेट नहीं हुआ हमारी किस्मत कुछ जाद ही खराब है फिर हमने पोर्टल में वुडन स्लैब प्लेज की और थूड़े देर वेट करने के बाद फानली पोर्टल एक्टिवेट हो ही गया शाम की टाइम हमें दर्शन दिये ट्रेडर भाई ने पर हर बार की तरह इस बार भी वो कच्रही लाया था